एकнит coherent नेक्स्ट्ट टॉपिक जो हमारा है वो है इलेक्टिक फिल्ड द्योटो उनिफिर्मली चार्ज इन्फाइनाईट लाइन या इलेक्टिक फिल्ड द्योटो इन्फिर्मी उनिफिर्मली चार्ज लाइन ठीक है तो मेरे पास एक infinite line होगी infinite possible है क्या नहीं हा न तो यह हम लोग ऐसा assume कर लेंगे कि उपर नीचे से infinite है heading डालते है electric field due to infinite uniform line charge ठीक है तो इसमें क्या है हमारे पास एक infinite line है let us assume कि यह positively charged है और इसका positive charge density है line charge का क्या होता है lambda ठीक है और मुझे इस point P पे electric field निकालना है ठीक अब यह infinite है ना अगर यह infinite है मैं इसके यहाँ पे इस point पे खड़ा हूँ मालो यह point है O इस point पे खड़ा हूँ मैं दोनों side देखूँ हमा left, right इधर भी मेरे को दिखेगा यह दूर तक जा रहा इधर भी दिखेगा यह दूर तक जा रहा अगर मैं देखूँगा तो मेरे left, right left, right हर equal distance पे equal distance मेरे को point मिलेंगे की मिलेंगे मिलेंगे न, ठीक है, चलो ये point का distance को x मान लेते हैं, perpendicular distance from our line charge और इससे y distance उपर मैं एक छूटा सा dy length का एक charge element लोगा इस dy length की वज़े से जो charge होगा, वो कितना होगा भई, dq और वो कितना होगा, lambda dy ठीक है न, अच्छा, इसकी वज़े से electric field कितना होगा, इसकी वज़े से electric field होगा, d e ठीक है, अच्छा, ये same इसका एक भाई बंदू नीचे भी मिलेगा मेरे को, same y distance पे तो ये यहाँ पे हमान लेते हैं, dy, तो ये भी distance कितनी है, y, इसकी वज़े से जो electric field होगा, वो भी इस direction में आएगा, दूसरे direction में न, तो ये हो गया d e, इसको थोड़ा extend कर लेते हैं, चलो, अच्छा, यहाँ तक तो कोई दिकत नहीं है न, मुझे इस point पे net electric field निकालना है तो भाई साब दो electric field है, यह दोनों का vector addition मेरे को दे देगा, बट उससे अच्छा है न, थोड़ा सा advance सीखो, भाई, field, force, जो भी था, इसके component करना तो सीखे हो न, rectangular coordinate system में, x axis, y axis में, तो अगर ये angle theta है, ठीक है, देखो ये x है, ये y है, ये x है, ये y है, दोनों triangle content है, ये angle भ तो अब देखो, ये theta है, तो ये vertically opposite angle theta, ये theta है, तो ये vertically opposite angle theta, ठीक है, तो ये जो d है, इसके दो component होंगे, एक इधर होगा, इसकी वज़ा से, d e cos theta, और ये उपर वाले के वज़ा से भी इसी direction में होगा, d e sin, अरे भाई साब, अभी हम ये वाले component की बात कर रहे है, x axis के along जो है, अभ y axis के along जब देखोगे, तो फिर दो component होंगे, ये वाले का उपर होगा, जो की होगा कौन सा, d e sin theta, और एक नीचे होगा, जो की होगा, ये इसकी वज़ा से है, d e sin theta, ठीक है न, अच्छा, अब ये जो d e है, छोटा सा, electric field, जो तो d y length of charge, वो कितना होगा, d is equal to k d q by, distance कितना लेना है भई, r square, ठीक है, अच्छा, इसके along, चलो आगे बढ़ते हैं, इसको देखते हैं, तो d q के value कितनी है, lambda d y, अच्छा, ये देखो, ये जो d e है, ये वाला भी same है, ये वाला भी same है, बस direction में फर्क है न, तो इसका मतलब ये जो d e sin theta, ये d sin theta है, ये दूसरे को cancel कर देगा, sin theta components will cancel each other, clear कि नहीं है, अच्छा, तो हमको बचेगा, क्या, हमको बचेगा, ये भाई साब cancel कर देगे, एक दूसरे के वजूद को, और हमको सिर्फ जो electric field में मिलने वाली है, वो मिलेगी, x axis पे, जो की होगी, देखो, दो है, दो है, 2 d e cos theta, simple, एकदम, एकदम, चलो भाई, d e का value ले आओ, k d q by r square, 2 k d q by r square, cos theta, चलो, 2 k d q की value, lambda d y, d y by r square, cos theta, अच्छा, यहां तक तो दिक्कत नहीं है, और मुझे करना क्या पड़ेगा, मुझे इसको integrate करना पड़ेगा, है की नहीं, कहां से कहां तक भी, तो मेरा electric field जो है, वो कैसे vary करेगा, minus infinity से, infinity, बत मैंने इसका भी influence लिया है, इसका भी लिया है, तो यह दोनों अगर साथ में जाएंगे, तो यह 0 से start करके infinity तक जाएंगे, मेरा पूरा line cover हो गया, अगर मैं केवल एक लेता, तो मैं सिर्फ d e cos theta लेता, दूसरे को नहीं लेता, और मेरा limit होता, minus infinity से infinity तक पूरा जाना पड़ता, मैं अगर दो ले रहा हूँ, दोनों का influence, तो दोनों यहां से शुरू करेंगे, और infinity से जाएंगे, और पूरा line cover हो गया, तो इसका मतलब मेरा जो limit होगा, वो 0 से infinity होगा, clear है न, कुछ लोग इसको minus infinity से infinity ले सकते हैं, बट वो क्या करेंगे, इस 2 को नहीं लेंगे, अगर जो maths वाले बच्चे वो इसको और अच्छे से समझेंगे, कि minus infinity से infinity है, हमारा यह जो electric field is symmetrical मिलने वाला है, तो इसकी वज़ा से क्या होगा, यह हमारा even component होता है, तो क्या लिख सकता है, इसको हम लोग 2 into 0 to infinity, यह हमने definite integration में देखा हुआ है, ठीक, यह बायो वाले उत्ते अच्छे से नहीं कड़ सकते हैं, तो इसलिए मैं इसको use करता हूँ, ताकि तुम लोग आराम से समझ सको, तो यहां तक कोई दि infinity, lambda dy by r square cos theta, अच्छा अच्छा अच्छा, lambda बाहर चलेगा, अच्छा अच्छा, मैं इस हो गया, यह देखो वहाँ, यह r है, अब यह pythagoras theorem यूज करो गया, अगर तो क्या लिख सकते हो, x square plus y square is equal to r square, जिसका मतलब यह r square को मैं substitute कर सकता हूँ, क्या x square plus y square से, एक दम कर सकता होई, x square plus y square, अब देखो, अभी मेरा जो dy है, यह भी y है, बट, theta भी vary करेगा, जैसे यह length उपर जाओगे, तो angle भी बढ़ेगा, और y भी बढ़ेगा, तो मैं इसको एक variable में ला सकता हूँ, क्या ला सकता हूँ, बड़े आराम से, देखो कैसे यह, अगर मैं देखूं, यह यहाँ पर, यह मेरे पास है, cos theta, अगर मैं इस में देखूं, मैं अगर tan theta लिखूं, मुझे क्या मिलेगा, perpendicular upon base, पंडित बदरी प्रसाद, हरी हरी बोल, तो perpendicular upon base, theta के लिए perpendicular होगा y और base होगा x, तो y upon x, तो मैं y को क्या लिख सकता हूँ, x tan theta, और dy को क्या लिख सकता हूँ, x, sex square theta, d theta, 10 theta का differentiation, sex square theta, दोनों side differential ले रहे हैं, तो यह dy होगा और यह d theta होगा, clear है न, अच्छा, यह y को यहाँ put करके देखो जारा थोड़ा सतो, तो x square, plus x tan theta का square, is equal to r square, यह क्या होगा, x square, 1 plus tan square theta, is equal to r square, अच्छा, यह 1 plus tan square theta, 10th metrignometry में पढ़े थे न, क्या होता है, sex square theta, clear है, तो चलो, यहाँ थोड़ा सा substitution करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा substitution करते हैं, तो हमारा inert जो आ रहा था, 2k lambda बाहर, integration from 0 to infinity, x square, plus y square, तो हमने तो x square, plus y square, जो r square हो, उसको x square, sex square theta, अल्रेडी प्रूब कर दिया हैं, तो मैं direct लिख दू यहाँ पे, और dy की value देखो, x, sex square theta, d theta है, x, sex square theta, d theta, और x square, plus y square को हमने क्या प्रूब किया है, x square, sex square theta, उसको भी लिख दो, theta, cos theta, clear, अच्छा, और बच गया क्या, यहाँ पे, cos theta, इसको भी ले आओ, अब देखो, यहाँ यहाँ पर मेरा पूरा का पूरा जो limit है, यह किस में आ चुका है, सब कुछ theta में है, मेरे पास y है ही नहीं, इसका मतलब यह limit में use नहीं करूंगा, मुझे क्या करना पड़ेगा, limit को change करना पड़ेगा, किस में, theta के terms में, तो देखो, हमको कैसे change करना है, य का हम को मालूम है, य कहां से कहां जा सकता है, तो हम देखे दे, y 0 से start होगा, और y की value क्या है, x 10 theta, y की value है, x 10 theta, और y की value एक हो सकती है, 0, तो theta कितना होगा, देखो, यहाँ से इस से न, पहले theta निकाल लो, तो 10 theta is equal to y by x, अच्छा, तो जब y जाएगा 0, तो 10 theta कितना जाएगा, 0, तो theta कितना जाएगा, 10 0 0 होता है, हाँ भई, ठीक, अच्छा, इसको न, उपर लिखो यार, जगह नहीं बनेगा फिर, इसको न, कहा लिखें, यहाँ पर लिखते हैं, तो देखो, जब y जाएगा 0, तो 10 theta जाएगा 0, यह clear, अच्छा, और जब y जाएगा infinity, तो 10 theta जाएगा infinity, infinity, और 10 theta infinity मतलब not defined, कब होता है, pi by 2 पे, कब होता है, pi by 2 पे, अगर तुमको नहीं समझ में आ, इस जीच को अगर नहीं recall कर पाऊगे, तो सोचो, यह जाएगा y infinity पे, यह y infinity पे जाएगा, यह ऐसे बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, एक time कैसा आएगा, ऐसा लगगा ना, यह उपर एकदम चला गया, 90 degree बना रहा है, infinity point पे, ठीक, तो इसलिए pi by 2, तो अब हमारी जो limit है, वो क्या हो जाएगी, 0 से, pi by 2, चलो, तो 2 k lambda, देखो यह x square theta, x square theta खतम, यह 1x इस square को खा जाएगा, और x भी तो हमारा fix है, तो x भी बाहर चला जाएगा, तो क्या बचेगा, 0 2 pi by 2, cos theta, d theta, चलो, 2 k lambda by x, okay, cos theta का integration, sin theta, तो sin theta, 0 से pi by 2, upper limit, minus lower limit करते है, तो sin pi by 2, minus sin 0, sin pi by 2 कितना होता है, sin 90, होता है, 1, sin 90 होता है, 1, और यह होता है, 0, हमको क्या मिला, 2 k lambda by x, यह क्या मिला, electric field, clear, तो यह point P का electric field है, बढ़े आराम से समझ में आ गया, अच्छा, तो अब देखो, क्या है, final answer इसमें नहीं लिखना, final answer के लिए, k को put कर दो, 1 by 4 pi, 4 pi epsilon 0, x, 2 से 2 को काट दो, और यह तुमको book में answer दिखने वाला है, 2 pi epsilon 0, x, अब देखो, कई लोग होंगे confused, कि sir, आप x लाए हो, book में y लिखा हुआ है, तो भाई कुछ नहीं है, हमने क्या किया, y axis पे रखा है, अपने line charge को, book ने क्या किया होगा, x axis पे रख दिया होगा line charge को, तो वो जब x axis पे रखेगा, तो उसको y distance में मिलेगा, और हमने जब y में रखा, तो उनको x distance पे देखना है, simple, चलो, तो इसको note कर लो, तो next derivation स्टार्ट करते हैं, और यह हमारा होगा, electric field at axial point of a ring, ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, हम एक ring एज्यूम करेंगे, और उस ring पे मानलो कि Q charge distributor रहे, uniformly और उसके axial point पे हमको electric field निकालना है, तो let us assume कि यह हमारा ring है, और इस ring का यह है center, और यह हो उसका axis, तो इस point P पे हमको electric field निकालना है, ठीक है ना, अब इस ring का radius ले लो A, और यह distance को ले लेते हैं, चलो X, तो यह देखो, यह जो होगा, यह यहाँ पे एक छोटा सा DL element होगा, जिसका charge होगा DQ, अरे, heading तो लिख लेते हैं पहले, तो electric field at axial point of a uniformly charged ring, तो हमारे पास क्या क्या था, यह ring है हमारा, इसका radius है A, और क्या हो गया, DL element हमने है कैजियूम कर लिया, जिसकी वज़ा से electric field यहाँ पे होगी, D, E, clear, यह resistance को चलो, R ले लेते हैं, तो इसके जैसा एक same इसका भाई बंदू होगा, यहाँ पे, opposite end पे, ring के, diametrically opposite end पे, same charges मिलेंगे, तो इसकी वज़ा से electric field होगा, इधर, D, E, फिर से क्या होगा भई, फिर से क्या होगा, इनके होंगे components, तो let us assume, कि यह वाला angle है हमारा theta, तो देखो यह symmetrical ring होगी, तो यह angle भी थो theta होगा, और यह दोनों भी theta, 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 सब कुछ theta, तो अब क्या करें, इनके कर देते हैं, components, तो एक component होगा, D, E का इधर, कितना होगा, D, E, cos theta, इसका होगा, इधर ही होगा, same, D, E, cos theta, अच्छा, अब इनके जो perpendicular components होगे, वो कौन से होगे, तो एक होगा, इधर, D, E, sin theta, और एक होगा, नीचे, D, E, sin theta, चलो, let us assume कि इस पूरे ring पे है total charge Q, इस ring पे total charge है Q, और इस ring के length पे distributed है, मतब total length कितना होगा, जितना इसका circumference है, तो circumference कितना है, 2 pi radius है A, मतब 2 pi A, तो Q charge distributed है 2 pi A पे, तो मैं इसको लिखों कि अगर 2 pi A पे Q charge है, तो unit पे कितना होगा, Q upon 2 pi A, मतब इसका जो ये linear charge density lambda है, ये मिल गाया मझे Q by 2 pi A, अब इस DQ की वज़ासे, यहाँ पे electric field है, D E, तो इस D Q की value, D E को मैं क्या लिख सकता हूँ, K D Q by R square, एकदम simple, अच्छा, अब देखो भाई फिर से, sin theta components will cancel each other, same है पिछले derivation का, मतलब देखो, जो फिर्ट derivation है न, वो थोड़ा सा मज़दार था, अब उसके आगे जितना आने वाला है न, आगे पूरा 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 11th, पूरा 12th का जितना भी derivation इसके बाद आएगा न, तो उसको अगर अच्छे से समझ लिए, तो आगे के सारे derivations आराम से कर सकते हो, we'll cancel each other, ठीक, इनको cancel करा दो भई, ठीक, अब जो net electric field होगी, e net, वो कितना होगा, वो होगा d e cos theta इस direction में, अब देखो यहाँ पे भी same type का चीज़ सोचो, मैं न, 2 d e cos theta लिखूंगा, और मुझे यह दो है, यह दो, इनको घुमाऊंगा, देखो, यह आधा घुमेंगे और पूरा circle cover हो जाएगा, है न, लेकिन मेरे को यह पसंद नहीं है integration, क्योंकि दो limit लेनी पड़ेगी, तो मैं क्या करूं, एक को ले लो और 0 से 2 pi यह घुमा दूं क्या, पूरे circumference पे 1 को घुमा दूं, तो इसका मतलब मैं d e cos theta दो बार यूज़ ना करके, सिर्फ एक ही बार यूज़ करूं, और यह हो जाएगा हमारा d e cos theta, ठीक है, इसको हम अगर integrate कर दे, तो हमको net electric field मिल जाएगा, अब इसके लिए limit क्या लेने वाल है, 0 से 2 pi a तक, ठीक है, d e की value आपने देख लिया है उपर, क्या है, k d q by r square cos theta, r square को क्या लिख सकते हो, पाइथा कौरस theorem यूज़ करो, a square plus x square is equal to r square, देखो यह दोनो constant हैं, यह दोनो constant हैं, ठीक है ना, और cos theta भी लिख लेते हैं, चलो, cos theta क्या होता है, इहां से r की value क्या होगी, ioहां से r की value क्या होगी, under root a square plus x square, तो यह क्या होगी, x upon under root a square plus x square, clear है ना यह, चलो, put करते हैं, तो क्या होगा, integration, 0 से 2 pi a, k DQ, DQ कितना है भाई, अपना उपर देखो, यह कहां गया, अरे, DQ को तो हमने लिखा ही नहीं, तो DQ क्या होगा, DQ will be equal to lambda DL, ओके, और lambda की value कितनी है आपके पास, lambda की value कितनी है, Q by 2 pi है, और यह कितना है, DL, तो DQ की value put कर देते है, Q upon 2 pi A, DL, cos theta भी put कर देते हैं, cos theta निकाल चुके हैं, एके कि step करो, तो यह हो गया, R square की value क्या है, A square plus X square, और cos theta की value क्या है, X upon under root A square plus X square, देखो under root को मैं क्या करूँ, डरने के जरूवत नहीं है, under root को लिख दो, A square plus square का power half, यह देखो अंदर same, तो A की power M, into A की power N का formula, यूज अगर करोगे, तो तुमको बड़े आराम से मिलेगा, तो यह देखो K b constant है, Q b constant है, X b constant है, 2 constant है, pi constant है, A constant है, A पूरू सब constant, सब constant को बाहर फिको, ठीक, तो क्या मिलेगा, 0 से constant को बाहर फिके न, तो लिखने दो, तो क्या क्या है भई, K बाहर आया, Q बाहर आया, X बाहर आया, 2 pi A बाहर आया, और A square, plus X square, का power 1, plus 1 by 2, 1 plus 1 by 2, 3 by 2, और integration, 0 से 2 pi A, DL, OK, K Q X by 2 pi A, A square, plus X square, का power 3 by 2, अब DL का integration क्या होगा, L, limit क्या होगी, 0 से 2 pi A, 0 put करने कोई मतलब तो है नहीं, minus 0, क्या फरक पड़ता है, मतलिखो, तो क्या हो जाएगा, K Q X by 2 pi A, A square, plus X square, का power 3 by 2, और into 2 pi A, अरे, यह तो चमतकार ही हो गया, यहाँ पर, देखो, खतम, तो इसका मतलब, electric field कितना आया, K Q X upon, A square, plus X square, का power 3 by 2, K की value भी put कर दो यार, 4 pi epsilon naught, अरे तो पिछले वाले से, बहुत ज़्यादा आसान निकला, निकला की नहीं निकला, अच्छा, अब इसमें ने एक special case देख लो, special case देख लेते हैं, special case यह है, क्या है, special case यह है ना, कि अगर मैं ring से, बहुत दूर चले जाऊं, मतलब जो distance मेरा है, वो ring के radius के comparison बहुत ज़्यादा है, तो a is very very smaller than r, तो इस case में क्या होगा, कि मैं a square को, यहाँ पे जो a square है, इसको x square के comparison में neglect कर सकता हूँ, तो मेरा electric field जो हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, q x by 2 pi, sorry, 2 नहीं, 4 pi epsilon naught, a square, a square का याप हो जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा, x square का power 3 by 2, अब आपने ये वाला formula देख रहा है न, a की power m की power n क्या होता है, a की power m n, इसको जानते हो, तो इसका use कर लो यहाँ पे, और यहाँ पे देखो, 2 और 2 कट जाएगा, क्या मिलेगा, x cube, क्या मिलेगा, x cube, और फिर यह x cube, एक x यहाँ से कट के, क्या मिलेगा हमको, x square, तो यह एक special case है, कि electric field at a very far away point, on axis of the ring, क्या मिलेगा, dेखो, q by 4 by epsilon naught, x square, clear है ये, तो इस class में इतना ही रखते हैं, next class में हम लोग देखेंगे, electric dipole, दो opposite chargers को साथ में रखेंगे, तो उसको हम लोग बोलते हैं, electric dipole, तो उस चीज़ को, और उसके आगे के पूरे फिनामेना को, आगे देखने वाले हम लोग, ठीक है,